अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है खैरियत से होंगे। जी अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। जी फ्रेंड्स, जैसे कि आप सबको पता है कि मंथली मेरी एक ब्यूटी टिप आती है और जो माशाल्लाह से काफ़ी इफ़ेक्टिव और बहुत यूज़फुल होती है। आज की जो टिप मैं आपको देने वाली हूँ वो समझे नए साल का तोहफ़ा है आपके लिए, या उन बहनों के लिए, भाइयों के लिए, बच्चों के लिए जिनका रंग थोड़ा सा ब्लैकिश की तरफ है या थोड़ा सा ज़्यादा ही ब्लैक है। कुदरती जो कलर है उनको तो हम चेंज नहीं कर सकते, लेकिन उनमें खूबसूरती और उनमें ग्लो लेके आ सकते हैं। ये एक ऐसा टोटका है ना ये सिर्फ आपको सफ़ेद करेगा, आपकी जितनी भी गंदी स्किन है उसको ये करेगा रिमूव। बहुत ही सिंपल किचन में मिलने वाले इंग्रेडिएंट के साथ, जिनमें सिर्फ जाएगा एक चम्मच बेसन, एक चम्मच जाएगा खुश्क दूध। आप कोई भी खुश्क दूध यूज़ कर सकते हैं, नीडो हो गया, ये जो डेयरी है, कोई भी आप यूज़ कर सकते हैं। और उससे हाफ जाएगा मीठा सोडा। बेसन से कौन नहीं वाकिफ़, सदियों से ये ब्यूटी प्रोडक्ट में चेहरे की स्किन की रंगत को साफ़ करने के लिए यूज़ हो रहा है। और दूध, दूध तो वैसे ही स्किन को दूध की तरह ही करेगा। और मीठा सोडा हर किस्म के रिंकल्स को, ब्लैक हेड्स को, हर किस्म की जो ऊपर हमारी डस्ट, गंदी मंदी लहर लहर जम जाती है स्किन पे, इसको करेगा दूर। जी तो बनाते हैं आज इस रेमेडी को मैं नाम दूंगी गिफ्ट ऑफ न्यू ईयर। अगर हम नए साल में चमकती खूबसूरत स्किन के साथ सबका वेलकम करेंगे तो क्या ही बेहतर है। हैं इस वंडरफुल सी रेमेडी का। इन सारी चीज़ों को डालते हैं हम एक बाउल में। अगर इनको चाहें तो आप रोज़ वाटर में मिक्स कर सकते हैं। मैं मोस्टली इसको यूज़ करती हूँ पानी में ही। इनको अच्छी तरह मिक्स करने के बाद थोड़ा सा हम डालते हैं पानी। जी फ्रेंड, जैसे ही ये सारी चीज़ें मिक्स हो गई, इनमें से हमने थोड़ा सा निकाल के कर देना है साइड पे। ये हमने थोड़ा सा क्यों निकाला है ये मैं बताऊंगी आपको थोड़ी देर में। हम इनको करते हैं थोड़े से पानी के साथ मिक्स।
और इस सारे मिक्सचर को अपने हाथों, गर्दन और मुंह पे करेंगे अच्छी तरह अप्लाई। अप्लाई करने के बाद जैसे ही ये थोड़ा सा मिक्सचर आपकी स्किन पे हो जाएगा ड्राई, आपने क्या करना है, वो जो हमने ये थोड़ा सा बचा के रखा है थोड़ा सा और लगा के अपने चेहरे और हाथों को करना था, करना है अच्छी तरह रब। रब करने से ही आप महसूस करेंगे कि आपकी ये जो तीनों चीज़ों का मिक्सचर है एक मैल की सूरत में उतरने लग गया है। अच्छी तरह इसको ड्राई हाथों के साथ साफ़ करके आपने टैप वाटर से मुंह धो के बाद में कोई भी हल्का सा मॉइस्चराइज़र यूज़ कर लेना है। बिलीव मी फ्रेंड्स, ये एक ऐसा मिक्सचर है, ये ना सिर्फ आपकी जिल्द को करेगा क्लियर, तमाम black heads, white heads, wrinkle और एक जो डस्ट की लहर आ जाती है, लहर लेयर, उसको ये करेगा रिमूव। उम्मीद है फ्रेंड्स आपको ये मेरी आज की ये रेमडी, ये टिप पसंद आएगी। पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा और मुझे दुआओं में याद रखिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।